दोस्तों इसी बैटर से हम इडली भी बनाएंगे, अपपे भी बनाएंगे, डोसे भी बनाएंगे और उत्तपम भी बनाएंगे तो हमने ये एक ऐसा बैटर बनाया है जिससे हम ये चारो चीजे बड़ी आसानी से बना सकते हैं अलग-अलग बैटर बनाने की जरूरत नहीं चलो दोस्तों असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब मैं हूँ रश्मी और आप मेरे साथ देख रहे हैं जाई कैरो सोई दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं इडली, डोसा उत्तपम और अप्पे का बैटर तो आज हम फोरें बन बैटर बनाएंगे इसके लिए हमें अलग-अलग बैटर बनाने की जरूरत नहीं है हम एक ही ऐसा बैटर बनाएंगे जिससे हम ये चारों चीज़े आरान से बना सकते हैं मैंने यहाँ पर लिया है चावल चावल मैंने यह बहुत छोटे वाले लिये है चावल एक किलो है और लिया है मैंने उरत की डाल यह आधा किलो है और लिया है मैंने यहाँ पर चनही की डाल यह 200 ग्राम है और मैंने चार चमच यह मेथी दाना लिया है उसको भी भिगो दिया है तो हम इन सारी चीजों को इखटा कर ले निकाल कर और एक pequसी के जार में डाल कर इनको ग्रैंड कर लेंगे उसके लिए हम ले लेते हैं एक जार और का्टोरी इसी कटोरी से हम चावल निकाल कर जार में डाल देते हैं और अब इनको हम बारिक पीस लेते हैं मतलब जादा बिल्कुल फाइन नी बनाना एक थोड़ा हलका दरदर आपन रह जाएगा इसमें अगर लगे कि पानी डालना है तो थोड़ा सा डाल सकते हैं वैसे अभी इसमें थोड़ा पानी है साथ में तो चलिए अब इसको पीस लेते हैं तो यह देखिए फर्स टाइम वाला हमने पीस लिया है बस इस तरीके का इतना दरदरा हमें रखना है अब इसको हम एक बड़े से बरतन में पलट लेते हैं इसी तरीके से हम बाखी का बैटर भी पीस लेते हैं और फिर लास्ट में हम उरत की डाल पीसेंगे और वह भी इसी में मिक्स कर लेंगे चावल हमारे पिस गए हैं अब इसी जार में हम डाल को भी पीस लेते हैं तावलों में मैंने बीच-बीच में पानी डाला था मुझे जरूरत पड़ी थी पानी पड़ेगी नहीं पड़ेगी अब दाल को भी थटा-फट से पीस लेते हैं ये देखिज़ दोस्तों डाल भी इकदम बारीक पिस ले conservative कि दाल को भी उसी मिक्सजर में में दाल देंगे तो ये देखिए दोस्तों सारा बैटर हमने पीस लिया है और एक बड़े से बरतन में ट्रांस्फर कर लिया है अब इस अब को बहुत अच्छे से मिकस कर देंगे क्योंकि दाल और चावल आपस में मिकस हो जाएं बिल्कुल तो यह देखिए बैटर हमने मिक्स कर लिया है और यह जादा पतला भी नहीं है इतना थिक रखा है हमने अब हम इसको ढख कर ऑल नाइट के लिए छोड़ देते हैं वैसे तो गर्मी जब होती है तो आठ से दस घंटे इसको रेस्ट करने के लिए काफी है लेकिन अभी सर्दि इसको ढख कर रख देती हूं सारी रात के लिए अब मैं सुबा देखूंगी इसको और एक बात का ध्यान और रखना है जिस भी बरतन में हमारा बैटर है उस बरतन को आधे से जादा खाली छोड़ना है नहीं तो जब फूलेगा ना तो बरतन से बाहर निकल जाएगा तो इ यह देखिए इस तो इतना बाहर आ गया था फूल के के यह देखिए प्लेट पर भी इतना सारा लग गया है अब बैटर तो हमारा तयार हो गया है किसी बात की फिक्र चिंता नहीं है क्योंकि अब हम कुछ भी बना सकते हैं इकटे बैटर से अब इसको रख लिजिए आफ फ बैटर को यूज करने से पहले उसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले अब दोस्तों इस एक बैटर से हम बनाएंगे कई सारी चीजें पर अलग अलग वीडियो में एक ही वीडियो में तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी और आप लोग भी बोर हो जाओगे तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी ए फोर इन वन बैटर की रेसीपी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें तो चलती हूँ मेलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए अलहाफिर